Find gm between 9 & 5, 4 & 9 and minus 2 & 8 हम एजमेटरिक मीन फाहिए किस के दर्मयान? 9 & 5 के दर्मयान एक दूसरा आज 4 & 9 के दर्मयान सब्सा minus 2 & इसके दर्मयान तो हम आजमेटरिक मीन का फॉर्मॉला क्या होता है? जिसे हम g कहते हैं एजमेटरिक मीन भी आप इसे कह सकते हैं किसके दर्मयान होता है? plus minus under root a, b a, b को multiply का देते हैं और दर्मयान में बहुत बाहिर आये था under root के plus minus अब इसके विए 1 के करूं 1 में 9 & 5 तो a क्या है? a is equal to 9 b is equal to 5 तो इस फार्मॉले में g क्या बन जेगा? g is equal to plus minus 9 into 5 9 5s are 45 and 9 5 is a 40 5 और 45 को हम लिख सकते हैं 3 इससे अगर direct भी आप लिखना चाहें 45 ना लिखें अगर आप direct भी से करना थे तो आप इसे direct भी लिख सकते हैं 9 क्या होता है? 3 का square plus minus 3 square into 5 आप अगर यह नहीं लिखते इससे इस तरह गार करना है आप लिख सकते हैं अगर इस तरह लिखना चाहें तो 3 square काट जाएगा 3 square और अंडरूट 5 तो 3 square को लिखा देंगे plus minus 3 यह भी जवाब ठीक है अगर बुक के लिखाद से देखें तो बुक में यह जवाब होगा 45 बी कारणत में तो अभी ठीक है इसी तरह आप इसका next part देखते हैं part number 2 4 and 9 4 and 9 तो A 4 B 9 G क्या आजेगा G आजेगा plus minus 4 into 9 36 और 36 क्या होता है 6 का square और 6 का square इसके पराबर आजेगा plus minus 6 geometric mean क्या है plus minus 6 अब इसका last third part minus 2 and 8 के तरम्यान find करें अच्छा geometric sorry इसका third part अब यहाँ रखना geometric mean यह टरूम से find का रहे हैं दोनों या positive होंगी या दोनों negative होंगी अगर एक negative हो और एक positive हो ता अभी metric mean नहीं आता minus and minus 8 वो real नहीं रहते हो जाते हैं imaginary numbers में चला जाता है 2 and 8 तो a क्या है a is equal to minus 2 b is equal to minus 8 a is equal to minus 2 तो gm या g g क्या बान जाएगा g इसी तरह लेते plus minus geometric mean minus 2 into minus 8 अब a 2 जा क्या हो जाएगा 16 plus minus 16 और minus minus plus हो जाएगा अगर इस तरह आज़े under root के अदर minus 1 ना आ जाएगा तो यह होता है a उटा के बराबर और यह imaginary होता है तो इसलिए यह दोनों negative हों भी दोनों positive होगा इसलिए minus under root के अदर नहीं आएगा under root के अदर minus नहीं आता plus minus under root 16 क्या बन जाएगा under root 16 is equal to 4 तो यह इसका जोएटिज मीन आ गया है 3rd का इसके साथ ही अस्वाब को कमल होगा है